प्रिय विद्यार्थियों, प्रतिदिन की भांति हम अपनी कक्षा प्रारंभ करते हैं। ओम प्रकाश वाल्मीकि के जूठन उपन्यास के मूल पाठ का आगे अध्ययन करते हैं। बस्ती से हीरम सिंह, सतपाल, भिक्कूराम, ओमी स्कूल जाते थे। सतपाल और मैं हम उम्र थे। दोनों ने साथ ही साथ स्कूल में दाखिला लिया था। हीरम सिंह एक साल पीछे थे। ओमी ने बीच में ही स्कूल छोड़ दिया था। सतपाल भी मुझसे एक साल पीछे हो गया था। सतपाल पढ़ने में थोड़ा कमज़ोर था। हम लोग बचपन से एक साथ रहे थे। घर भी पास पास ही थे। उसके पिताजी घिस्सा सिखों की तरह पगड़ी बांधते थे, दाढ़ी रखते थे। बोलचाल का लहजा भी उनका बदल गया था। अपने बच्चों के नाम भी उन्होंने सिखों के ढंग से ही रखे थे। सबसे बड़े बेटे का नाम हरनाम सिंह, दूसरे का नाम गुरनाम सिंह, बेटी रजिंदर और सबसे छोटे का नाम सतनाम सिंह था, जो आगे चलकर सतपाल हो गए। वैसे बस्ती के लोग उसे बंदर कहकर पुकारते थे। इसी तरह हीरम सिंह को सुंडल और मुझे पाल्ला। बस्ती में ओम प्रकाश पुकारने वाला मेरी माँ को छोड़कर और कोई नहीं था। कुछ लोग पिताजी की देखा देखी मुंशी जी भी कहने लगे थे। देखिए, यहाँ पर ये अपने बचपन की यादों को दोहरा रहा है, मन में सोच रहा है, एक रिकॉल कर रहा है अपनी स्मृति के साथ में, और इस तरह से वह अपने जीवन के प्रारंभिक दिनों की मित्रता के संबंधों के माध्यम से अपने आप को गढ़ रहा है। कुछ अंश छोड़कर हम आगे बढ़ते हैं। प्रत्येक घर के सामने खड़े होकर ढोल बजाने वाला जोर से ढोल पीटता था, जिसकी आवाज़ सुनकर औरतें लड़कियाँ बाहर आती थी। हीरम सिंह उन्हें सलाम करता था। ये घूंघट के कोनों से हीरम सिंह को ऐसे निहारती थी जैसे हीरम सिंह को चिड़ियाघर से लेकर आए हैं। किसी किसी का व्यवहार बेहद रूखा और अपमानजनक होता था। लेने देने पर दुल्हन की माँ को काफ़ी कुछ कहना पड़ता था, यानी आसानी से किसी के हाथ से कोई कपड़ा या बर्तन नहीं छूटता था। हीरम की सास कहती थी, चौधराइन, मेरी कोई दो चार लौंडी तो है नहीं जो मेरे और जमाई थारे दरवाजे पे आवेंगे। इज्जत से लड़की को भेज सकूं ऐसा तो कुछ दो, लेकिन इस गिड़गिड़ाहट का कोई असर दिखाई नहीं पड़ रहा था। अब इनके जीवन में इनके अपने पारिवारिक दायित्वों के प्रति जो संघर्ष था, मन में जो चिंता थी और जो सामाजिक व्यवहार है, जो रीति रिवाज है, उसको क्रमशः एक आम जिंदगी की रवानगी की भांति लेखक बयान कर रहा है। बयान में जो सपाट बयानी है वह लेखक की सृजन कला है। वह लेखक की कलात्मक और भावात्मक अभिव्यक्ति के महत्वपूर्ण अंश हैं। कोई कोई तो अजीब मुद्रा में मुंह बनाकर कहते, इन चूहड़ों का तो कभी पेट ही ना भरता।
एक औरत ने हिरम सिंह के हाथ पर एक रुपए का नोट रखते हुए कहा, अरे तेरा जमाई है तो सोहना, क्या काम करे है? हिरम की सास ने उत्साहित होकर कहा, पढ़े है, आठवीं का इम्तहान दिया है। पूछने वाली महिला ने आश्चर्य से हिरम को देखा। मैं पास ही खड़ा था, मुझे ऊपर से नीचे देखते हुए उसी सुर में बोली, तू भी पढ़े है? मैंने हाँ में गर्दन हिला दी। तू कौन से क्लास में है? नौवीं की परीक्षा दी है। उसकी आँखें ताज्जुब से भर गई। तू दिखे तो इससे छोटा। जी, मैं इनसे छोटा हूँ। वह थोड़ा रुक कर बोली, बरला तो तगाओं का है। जी हाँ, मैंने कहा। चूहड़ों के जाकत भी पढ़ने आए हैं मदरसे में। उसे आश्चर्य हो रहा था। कितना भी पढ़ लो, रहोगे तो चुड़े। उसने अपनी भड़ास निकाली। जुलूस अगले दरवाजे की ओर चल दिया। प्यास के मारे मेरा गला सूख रहा था। खड़े खड़े थक भी गए थे। मैंने ढोल बजाने वाले से कहा, भैया कहीं पानी पिलवा दो। उसने हैरानी से मेरी ओर देखा और कहा, पानी तो घर जाके ही मिलेगा। बारात में आने का सारा आनंद किरकिरा हो गया था। पसीने से लथपथ जब हम वापस लौटे तो मैंने जी भर कर पानी पिया। पानी इस तरह पीते हुए देखकर पानी पिलाने वाला बोला, बरले में सूखा पड़ गया है क्या? देखिए, वेदना की इंतहा। पानी पीने के लिए इनकी प्यास, ये पानी की प्यास नहीं है, ये मन में एक असंतुष्टि है, मन में एक असंतोष है, मन में एक खालीपन है, जिसे भरने के लिए वो पानी भी पीते हैं, जिसे भरने के लिए वो पढ़ने भी जाना चाहते हैं, पढ़ाई करके आगे भी बढ़ना चाहते हैं, बेगार और अन्य अपमानित क्रिया क्रियाकलापों से बचना भी चाहते हैं। समाज में वो मान, वो मर्यादा, वो सम्मान, वो स्थान पाना चाहते हैं जो एक आदमी का होता है, एक इंसान का होता है। यहाँ पर सामाजिक रीति रिवाजों की रवानगी में इनके प्रति किया जाने वाला दोहरा व्यवहार या अनुचित व्यवहार या असभ्य व्यवहार इनको भीतर से कहीं तोड़ देता है। इस बात का बड़ी स्पष्ट अभिव्यक्ति के साथ, बड़े सटीक शब्दों के साथ, क्षेत्रीय भाषा के प्रभाव के साथ, सामान्य से संवाद के भीतर ही इन्होंने स्पष्ट कर दिया है। इसलिए ये अंश बड़ा महत्वपूर्ण बन पड़ा है। थोड़ा सा अंश छोड़ के आगे बढ़ते हैं। पिताजी ने मेरी ओर ऐसे घूरा जैसे मुझे पहली बार देख रहे हों। उन्हें चुपचाप देखकर मेरे मन की उथल पुथल बाहर आने लगी। अपनी ही शादी में दूल्हा घर घर घूमे, बुरी बात है। बड़ी जात वालों के दूल्हे तो ऐसे कहीं नहीं जाते। ये दुल्हन बरला जाकर ऐसे ही घर घर जाएगी सलाम करने। पिताजी खामोशी से मेरी बात सुन रहे थे। मुंशी जी, बस तुझे स्कूल भेजना सफल हो गया है। म्हारी समझ में भी आ गया है, अब इस रीत को तोड़ेंगे। यहाँ पर उनके मन में एक संकल्प आता है, उनके मन में एक विद्रोह का भाव आता है जिसे वे इंद्राज करते हैं, अभिव्यक्त करते हैं और कहते हैं कि अब हम घर घर जाकर के इस तरह मांग कर ये रिवाज अब हम तोड़ देंगे। और देखिए ये क्रियान्वित भी हो जाता है। लेखक के मन के वैचारिक विमर्श ने उसको एक मजबूती दी है और उस मजबूती को के माध्यम से उसने आगे कदम भी बढ़ाया उस सामाजिक संशोधन के लिए, उस सामाजिक परिशोधन के लिए जिसकी वो कल्पना करता है। पिताजी ने सचमुच इस रीत को अपने ही घर से तोड़ा था। यहाँ पर एक क्रिया घटित होती है, यहाँ पर एक काम होता है और उसके परिवार से इस तरह की अनुचित परंपरा खत्म हो जाती है। मेरे भाई जनेसर की बारात लक्सर के पास रजोपुर गई थी। पिताजी ने साफ मना कर दिया था, मेरा बेटा सलाम करने नहीं जाएगा। बहन की शादी में भी हमने अपने बहनोई को सलाम पर नहीं जाने दिया था, साफ साफ कह दिया था जिसे भी जो देना है यहाँ दे कर जाए। देखने सुनने में बहुत साधारण सी बात लग सकती है, लेकिन दूल्हा हो या दुल्हन, शादी के पहले ही दिन उसमें हीनता बोध भर दिया जाता है। सलाम पर इसी शीर्षक से मेरी एक कहानी हंस में छपी थी, जिसे राजेंद्र यादव ने ब्राह्मणवाद विरोध की सशक्त कहानी कहा था। सदियों से चली आ रही इस प्रथा के पार्श्व में जातीय अहम की पराकाष्ठा है। ये रेखांकित करिए, ये व्याख्या की योग्य है। जातीय अहम की पराकाष्ठा है। जिस संप्रदायवाद को हम तोड़ना चाहते हैं, जिस जाति विभेद से हम बचना चाहते हैं, जिस धर्मनिरपेक्षता का, सर्वधर्म संभाव के भाव का संविधान में जिक्र है, वो हमारे समाज में क्यों नहीं लागू किया जाता? समाज में क्यों ऐसी गहरी खाई है? ये असमानता की इतनी दूरियाँ, इतनी गहरी बातें क्यों व्यक्ति के मन को बेध देती है, मन को विचलित कर देती है? इस चीज़ का लेखक ने पुरजोर अभिव्यक्ति की है और इसे इसीलिए ये उपन्यास बड़ा प्रासंगिक हो गया है, बड़ा समसामयिक हो गया है। मतलब इतनी रेलिवेंसी है कि आज हमें इस समय इस समय दरकार है। अब हम जाति विभेद से सब मनुष्य मनुष्य है। मानव धर्म सबसे बड़ा धर्म है। इंसानियत और नेक नियति का ही भारतीय संस्कृति में संरक्षण है। यहाँ पर इस बात को स्पष्ट किया गांधीवाद की विचारधारा का, मार्क्सवाद की विचारधारा का, जो सामाजिक विभेदों से ऊपर उठकर, वर्ग विभेदों से ऊपर उठकर, जो आर्थिक आधार पर या सामाजिक आधार पर हो, उन सबसे हमें ऊपर उठ जाना है। कितनी ही बार दूल्हों को ही नहीं, दुल्हनों को भी बेइंतहा अपमान सहना पड़ता है। गरीब परिवार की अनपढ़ लड़कियाँ अजनबियों के बीच आकर वैसे ही गूँगी बनी रहती है, ऊपर से उसे दरवाजे दरवाजे लेकर घूमने पर रही सही कसर भी पूरी हो जाती है। बचपन की कई ऐसी घटनाएँ मन के भीतर पसरी हुई है, जो अतीत के काले स्याह दिनों की साक्षी है। बस आज हम इतना पढ़ेंगे। इसमें जो मैंने आपको महत्वपूर्ण अंश रेखांकित कराया है, उसे होम असाइनमेंट के रूप में आप लिखिए, व्याख्या लिखिए। व्याख्या में सबसे पहले प्रसंग लिखिए, प्रसंग के बाद आप व्याख्या लिखिए, व्याख्या के बाद विशेष लिखिए। विशेष में लेखक की भाषा शैली, उसका प्रवाह, उसकी कथानक, उसका उद्देश्य, या हम जो तुलना कर रहे हैं या जो मैं आपको समीक्षा परक टिप्पणियाँ बीच बीच में देती हूँ, उनका जिक्र करिए। इस तरह से आप जितना अधिक लिख, लिखेंगे, आपकी गति बढ़ेगी, आपकी लेखनी सुधरेगी और आपकी शैली में भी एक परिपक्वता आएगी। पिछले अंश में जो हमने पढ़ा है, उन सब के आधार पर जो आपको रेखांकित कराए गए अंश हैं, उन्हें होम असाइनमेंट के रूप में आप अपनी किसी भी गृह कार्य या रजिस्टर की एक कॉपी बना लीजिए, नवम प्रश्न पत्र में जूठन उपन्यास के नोट्स बना लीजिए उसके आधार पर, और सप्रसंग व्याख्याएँ लिखना प्रारंभ कीजिए, जिससे कि आपका अभ्यास हो जाएगा। निरंतर अध्ययन से, निरंतर लेखन से आपके पाठ में एक गरिष्ठता आएगी, गंभीरता आएगी और एक साहित्यिक अभिरुचि पैदा होगी, जो आप पर एमए फाइनल के बाद एमए साहित्य के विद्यार्थी के रूप में अपनी छाप छोड़ेगी। बच्चों, इस होम असाइनमेंट को थोड़ा गहराई से कीजिए, थोड़ा गंभीरता से कीजिए। ये बड़ी सामान्य बातें लगती हैं, लेकिन एक बड़ा विमर्श है जिसे जूठन उपन्यास के माध्यम से वाल्मीकि ने बहुत समसामयिक तरीके से, बहुत प्रासंगिक रूप से हमारे साथ में साझा किया है। अब हम अगली कक्षा में आगे पढ़ेंगे।